भिंड जिले में एक ऐसा भी संग्टन है जो जन्म दिन पर केक की जगए गाय के लिए चारा काटता है इसके लावा सहर में आबारा गाय बीमारी से पीड़े सभी गाय का इलाज भी जगए पर जाकर करता है यह पिसले तीन साल से काम कर रहा है संग्टन है करीब 30 लोग काम कर बिंड जिले के लावा अलग अलग जगए पर गाय को देखकर तुरंग पहुंच जाते हैं उनका इलाज भी करते हैं जिले में आदिज बताते हैं कि हम दो साल पहले जब जब अपना जन्रम दिन धुन धाम से मना रहा है थे उस वक्त अचानक मेरे साथ थोड़ी दूर पहले गाय को भूखे प्यास से तर्ट वे देखा और मुझे लगा कि मेरे दौरा धुन धाम से भूजन किये जा रहा है अधर भूख से तरफ रही गाये तो हमने सोच लिया कि जन्रम गाय के साथ ही मनाये जाएगा एक साल पर अचानक लंपी वारस आया तब भी संक्रण में लगातार गाय को मुझ से बचाय था लाल यह संक्रण में लगातार कार कर रहा है रहे हिस अधर कशार लगा ह्पिसार अपनी माता तो डश इसे जगाया यह पानी पलाया थो उसने पानी भी पिया भारा पानी पिया इस-वारा कि भूंकी थी है पिर हमने सब लोगन विच्छार किया मेरी टीम ने कि आप उन तो घर में खाना खा सकते हैं अगर यहां तुम पार्टी मुझे नहीं दोगे एक पैसा जो खर्च कर रहे हो इससे गायों को प्रतिजू करोगे उन्हें भी खाना पहुंचाओगे तो इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता तो मेरे मन में महां से एक उदासीन आखों म और सब लोग थे सभी ने कहा यह काम मैं खाना खाई नहीं सकता है यह से जहां मेरी गाय मर रही है और मैं महां पार्टी करकर खाना खाऊं यह मेरी माता है एक गाय माता पूरे विस्व की भारत माता ही गाय माता है हम लोगों ने महीं खाना छोड़ दिया केक छोड़ा और स सवे गाय को हराचारा खिलाएंगे और इतनी दूप थी पानी वरसाथ थी मैं संकल्ब लिया मेरी यह पेल सुरू हुई है आप किर्पया बर्ट्रे मनाईए घर पर मनाईए लेकिन जो पैसा खर्च कर रहा है इन मेरी आप सब की गाय माता है मेरी अकेली की नहीं है इनको भी खिला दीजिए बड़ा आशिरवाद मिलेगा मेरा आप से हाथ जोड़कर निवेदा ने अपना जनम दिन का पैसा है किर्पया इन गाय मातां ऊपर खर्च कीजिए यह आपको बड़ा आशिरवाद देंगी मतलब मैं तीन साल सेवा कर रहा हूं निरंतर मेरी टीम में अभी 35 लोग जुड़ चुके हैं और आंगे भी जुड़ रहे हैं और हमने लंपी बारत इतना हिलाज किया था हर गाओं में हमारे पास होना आते हर गाओं में और जहां तक हम मेरे उपर समय होता हमारी टीम पर कोई ना कोई आपको मिल जाएगा